Hello everyone, my greetings of the day, welcome to Magnet Brains, एक ऐसा पर्टिकुलर यूट्यूब चैनल जो आपके लिए लेकर आता है quality content without any kind of paid subscription. मैं हूं Abhinav Singh Rathore and welcome to the new video of National Social Studies Olympiad the Mahajanapada period. आज हम इस पर्टिकुलर Video में यह कर देखने जा रहे हैं कि महाजनपद पीरियड था क्या, कौन-कौन से महाजनपद कहां-कहां एस्टैब्लिश थे। हम इसमें बात करेंगे वेरियस काइंड ऑफ डायनेस्टीज की, from the starting to actually from the Mahabharat period. हम महाभारत पीरियड के टाइम से लेके चलेंगे डायनेस्टीज को और हम एक्चुअली एंड पे करेंगे इसको मौर्यन पीरियड के टाइम पे। तो हम पूरा मगध देखेंगे, मगध के साथ साथ हम इस पर्टिकुलर सेशन में ये भी देखेंगे बाद में कि भाई Jainism क्या हुआ, बुद्धिज्म क्या हुआ, राइट। तो चलिए without any kind of further ado let us start with this Mahajanapada period. तो महाजनपद पीरियड, जैसा कि हमने आपको प्रीवियस Video में बताया था कि लेटर वैदिक पीरियड के टाइम पे क्या हुआ था, आयरन की डिस्कवरी हो गई थी और अब आयरन का एक्सटेंसिव यूज होने लग गया था वेरियस काइंड ऑफ स्ट्रीक्स में, वेरियस काइंड ऑफ प्लेसेस में। Amongst them were popular agriculture and military. ये दो चीजों में आयरन का यूज बहुत एक्सटेंसिवली होने लग गया था। एग्रीकल्चर में आयरन के यूज की वजह से क्या हो गया था, सरप्लस हो गया था। सरप्लस मतलब आपके पास एक्स्ट्रा ग्रेन है, right. So from that extra grain what you can do, और फ्रॉम एक्स्ट्रा मनी और income what you can do, you can expand your territory, you can expand your imagination, you can expand your power as well. तो अब लोगों ने क्या करा कि बड़े-बड़े जनपदों को जो उनके पास ऑलरेडी हुआ करते थे उसको एक्सपैंड करना चालू करा। अब एक्सपैंड करा तो पॉपुलेशन बूस्ट भी आया। एक्सपेंशन के पीछे कई रीजन भी हो सकते हैं, इसलिए हम ये कहते हैं कि this Mahajanapada is the final expansion state of the Janpad period. सबसे पहले हुए विलेज हैबिटेंट्स, ग्राम, ग्राम से आए जन, जन से आए जनपद, जनपद से आया फाइनली महाजनपद। सिमिलरली जैसा हमारे यहाँ पे विलेज होता है, विलेज जब डेवलप होता है तो हम उसको बोलते हैं टाउन, उसमें पॉपुलेशन बढ़ती है और डेवलपमेंट होता है तो उसको बोलते हैं city, and finally a metropolitan city. तो चलिए हम देखते हैं हम आपके महाजनपद या 16 महाजनपद। तो जब हम 16 महाजनपद की बात करते हैं तो फर्स्ट ऑफ ऑल इंफॉर्मेशन की बात करते हैं कि सर यहाँ पे इंफॉर्मेशन मिली कहां से। आप कह रहे हैं कि 16 महाजनपद है, हो सकता हो 12 हो, हो सकता हो 10 हो, हो सकता हो एक भी नहीं हो। तो आपको कहां से इंफॉर्मेशन मिलती है कि ये 16 महाजनपद है? तो दो बुक्स ऐसी हैं कि जहां से हमको 16 महाजनपदों की इंफॉर्मेशन मिलती है। फर्स्ट वन is Bhagwati सूत्र, जो कि एक जैन टेक्स्ट है, और दूसरा है अंगुत्तर निकाय, जो कि एक बुद्धिस्ट टेक्स्ट है। तो यहां पे जब दो एक रिलीजियस टेक्स्ट आ चुके हैं जो कि सनातन नहीं है या जो कि वैदिक नहीं है, जो कि ब्राह्मणिकल नहीं है, तो कहीं ना कहीं इन दो पर्टिकुलर रिलीजन का इंपैक्ट भी बहुत रहा होगा। तो इसीलिए हम यहाँ पे महाजनपद पीरियड में फिलहाल के लिए सिर्फ ये देखेंगे कि कौन सा महाजनपद था, वो आज की डेट में कहां स्थित था और उसकी उस टाइम पे कैपिटल क्या थी। फिर हम डायरेक्टली मूव ऑन करेंगे आपके रिलीजियस मूवमेंट पे या आपके लिए न्यू रिलीजन्स पे। उसके बाद हम अपने महाजनपद पीरियड को कंटिन्यू करेंगे। हम बात करेंगे मगध की, हम बात करेंगे मौर्य की, हम बात करेंगे अलेक्जेंडर की। तो चलिए हम, हम स्टार्ट करते हैं अपना महाजनपद पीरियड। उस टाइम पर्टिकुलर टाइम पे महाजनपद दो टाइप के हुआ करते थे। एक था, था गणराज्य और एक होता था मोनार्कियल स्टेट। ठीक है, मोनार्कियल स्टेट आप सब जानते हैं कि क्या होता है कि भाई एक पर्टिकुलर राजा होता है, उसी के हाथ में पूरी पावर होती है और वो डिसाइड होता है, करता धरता होता है अपने पर्टिकुलर स्टेट का। जब हम गणराज्य की बात करते हैं, जब हम रिपब्लिक स्टेट की बात करते हैं, तो कहीं ना कहीं हम उसको आज के रिपब्लिक से कहीं ना कहीं हम उसको रिलेट कर सकते हैं। उस टाइम पे क्या होता था, कबीले हुआ करते थे या ग्रुप्स ऑफ पीपल हुआ करते थे, वो अपने आप में से एक पर्टिकुलर प्रतिनिधि या एक पर्टिकुलर पर्सन को चुनते थे कि yes this particular person will represent us at a particular stage. Okay, और ऐसे ही बहुत सारे रिप्रेजेंटेटिव्स हुआ करते थे जो कि अपने आप में से या अपने में से कुछ पर्टिकुलर लोगों को चुनते थे और यही लोग क्या करते थे, पूरा शासन चलाते थे या पूरे स्टेट के पीछे देखभाल करते थे। तो इनको बोलते थे हम क्या, गणराज्य या रिपब्लिक स्टेट्स। आज की डेट के रिपब्लिक में क्या होता है, हम चूज करते हैं हमारे representatives in the form of member of legislative assembly या मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। और मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के लोग ही अपने आप में से क्या चुनते हैं, लीडर चुनते हैं, जिसको हम क्या बोलते हैं, प्राइम मिनिस्टर। तो कहीं ना कहीं ये कंसेप्ट आज के रिपब्लिक से भी बहुत मेल खाता है और कहीं ना कहीं हम इसको ये कह सकते हैं कि ये गणराज्य आज के रिपब्लिक का इंडिया में बेस जरूर बना था। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारे 16 महाजनपदों की सूची से, उनके लिस्ट से। फर्स्ट आता है आपका अंग। अंग महाजनपद की कैपिटल थी चंपा। आज की डेट में अंग महाजनपद कहां आता है, तो ये मुंगेर बिहार के एरिया में आता है। ठीक है, कहां आता है, मुंगेर बिहार के एरिया में। अब मेरी बात ध्यान से देखिएगा या ध्यान से सुनिएगा कि ज्यादातर महाजनपद जो हैं वो आपके हिमाचल, यूपी, बिहार और बंगाल एरिया में ही है। ठीक है, that means they are restricted in the northern plains of India. Okay, so maximum of these mahajanapadas are currently in UP, Bihar, a little bit of Uttarakhand and you go, you can go to Jharkhand and Bengal as well. Next आता है आपका मगध। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आगे जाके आपकी history के लिए, क्योंकि ये 16 महाजनपदों को कौन अक्वायर करेगा, ये मगध ही करेगा। हम देखेंगे कि कैसे कैसे उसमें डायनेस्टीज आई, कैसे कैसे उसकी बात चली। ओल्डेस्ट डायनेस्टी मतलब हम बात करेंगे महाभारत के टाइम से कि महाभारत के टाइम पे जो मगध का एरिया था उस पर रूलर कौन था, फिर बाद में उसकी कैसे जीनोलॉजी चली, बाद में कौन कौन सी नई डायनेस्टी आई और उन्होंने ऐसा क्या काम करा कि ultimately Magadha rose to power and was able to conquer each and almost every Mahajanapada. Next आता है काशी, जो आपके वाराणसी में है। आज की डेट में भी वाराणसी का नाम क्या चेंज हो गया है, बनारस हो गया है, और यह आपके यूपी एरिया में आता है। नेक्स्ट इज कौशल महाजनपद, श्रावस्ती उसकी कैपिटल हुआ करती थी और यह आप जो आपने फैजाबाद यूपी के एरिया में आता है। नेक्स्ट इज वत्स, जो कि आपकी कैपिटल हुआ करती थी उसकी कौशाम्बी। कौशाम्बी आता है इलाहाबाद वाले एरिया में, आपके प्रयागराज वाले एरिया में। अब आता है चेदी।
अब ध्यान रखना ये थोड़ा चेंज हुआ है। चेदी की कैपिटल शक्तिमती और ये आती है आपकी बुंदेलखंड एमपी एरिया में। अब ये यूपी एरिया नहीं है, अब हम यहाँ पे बात कर रहे हैं बुंदेलखंड की। Bundelkhand is basically a region जहाँ पे बुंदेली भाषा बोली जाती है और ये एमपी और यूपी दोनों में आता है। तो we can not be very specific कि बुंदेलखंड का एक पर्टिकुलर पॉलिटिकल स्टेट होगा। तो बुंदेलखंड आता कहां है अब हम देखते हैं। ये आपका एमपी का अगर आप नॉर्दर्न मैप देखेंगे, ऐसा कुछ मैप है एमपी का, राइट। मैंने अभी ईस्टर्न पार्ट नहीं बनाया है। तो बुंदेलखंड एरिया जो है ना वो आपका ये पार्ट है, दिस पर्टिकुलर पार्ट जहां पे अपना रीवा, सतना, पन्ना, छतरपुर एरिया आता है, साथ में यूपी का भी एरिया जो आता है उसको हम बोलते हैं क्या, बुंदेलखंड एरिया, ठीक है। चलिए, बट क्योंकि मैक्सिमम पार्ट चेदी का कहां आता था, एमपी में आता था आज की डेट में, इसलिए हम बुंदेलखंड के ब्रैकेट में क्या लगा रहे हैं, एमपी लगा रहे हैं। नेक्स्ट इज शूरसेन, जो कि जिसकी कैपिटल हुआ करती थी मथुरा। अगेन वृंदावन मथुरा आप जानते ही हैं, और ये आज कहां आता है, उत्तर प्रदेश में आता है, मथुरा जिले में आता है। नेक्स्ट इज मत्स्य, जिसकी कैपिटल थी विराटनगर। ये एरिया आपके अरावलीज के पास आता है, that means it covers Jaipur, Alwar and Bharatpur in Rajasthan. Don't worry, हम इनका मैप भी देखेंगे, आप प्लीज अभी एक इस लिस्ट को देखिए, हम साथ में इसकी मैपिंग भी आज ही करेंगे। नेक्स्ट आता है Avanti. Avanti again is a very powerful, a very powerful kingdom, a very powerful mahajanapada, जिसको कैप्चर करना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल रहा था और ये हर्यंक डायनेस्टी से भी नहीं हो पाया था, right. So Avanti is again very important mahajanapada. इसके रूलर्स जो रहे हैं वो बहुत ही शक्तिशाली रहे हैं। अब अवंती की दो कैपिटल हुआ करती थी, एक थी नॉर्दर्न कैपिटल और एक थी सदर्न कैपिटल। तो नॉर्दर्न कैपिटल तो थी क्या आपकी उज्जैन। उज्जैन का पुराना नाम था उज्जैनी। तो कहीं बुक्स में आपको अगर मिल जाए कि अवंती की कैपिटल उज्जैनी थी, उज्जैन नहीं थी, तो उज्जैनी बस उसका पुराना नाम है। आज के नाम पे हम उसको उज्जैन के नाम से जानते हैं, but previously it was considered as Ujjaini, उसका नाम क्या था, उज्जैनी था। अब सदर्न कैपिटल आती है इसकी माहिष्मती। अब माहिष्मती जो है ये प्लीज बाहुबली वाला माहिष्मती नहीं है, ठीक है, ये आपका महेश्वर है। जो सदर्न पार्ट आता है खंडवा खरगोन साइड पे, महेश्वर जो आता है आपका ये वो है। तो ये सदर्न कैपिटल हुआ करती थी किसकी, अवंती की। तो क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि कौन से ऐसे महाजनपद थे जिनकी दो कैपिटल हुआ करती थी, तो उसमें से एक क्या आ जाएगा, अवंती। नेक्स्ट आते हैं अपन गांधार पे। गांधार जो था वो तक्षशिला में था, ठीक है। और फाइनली तक्षशिला कहां आता है आपका, रावलपिंडी पेशावर में। अब ध्यान दीजिएगा, ये बेसिकली पाकिस्तान में है, बट ये इंडिया से ज्यादा दूर नहीं है।
तक्षशिला आपका ये वाला पार्ट है और ये एरिया है क्या आपका? गांधार। ये एरिया कौन सा है आपका? गांधार एरिया है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं वज्जी की। वज्जी एक गणराज्य हुआ करता था, एक रिपब्लिक हुआ करता था। इसकी कैपिटल की बात करें तो कुछ स्पेलिंग एरर्स बहुत सी बुक में मिलते हैं, तो आपको वैशाली देखने को मिल जाएगा, वैदेही मिल देखने को मिल जाएगा और मिथिला देखने को मिल जाएगा। तो ये तीन में से आप अगर किसी में भी टिक करेंगे तो इट विल बी करेक्ट. ये आता है आपके मुजफ्फरपुर और दरभंगा यूपी एरिया में। नेक्स्ट बात करते हैं हम मल्ल की। मल्ल की कैपिटल थी कुशावती। मल्ल भी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट महाजनपद हो जाता है, क्यों? Because of Buddhism and Jainism, उसके बारे में हम बात करेंगे। ये देवरिया और गोरखपुर वाला जो यूपी का एरिया है वहां से आता है। गोरखपुर का एरिया कहां है? जहां से आपके योगी आदित्यनाथ चुनकर आते हैं। नेक्स्ट आता है कुरु। कुरु आप सीधे रिलेट कर सकते हैं कौरवों से, उसकी कैपिटल थी इंद्रप्रस्थ, जो कि आज का मॉडर्न डे दिल्ली, मेरठ और हरियाणा जिले में है। अब बात करते हैं हम पांचाल की। ठीक है, पांचाल की भी अछित्र और कंपलिया दो इनकी कैपिटल हुआ करती थी। ये आपके बरेली, बदायूं और फारुखाबाद वाले एरिया में आता है। Next is Kannauj, Ashmak. Ashmak की कैपिटल, कन्नौज की कैपिटल हाटक, अश्मक की पोटली या पोटान, जो कि बैंक्स ऑफ गोदावरी पे है। तो अश्मक इंपॉर्टेंट इसलिए बन जाता है because Ashmak is the only mahajanapada of southern India. ठीक है, हम जब बात करते हैं इंडिया को डिवाइड करने की, तो यहां से बहती है आपकी क्या, नर्मदा नदी। तो ऊपर का जो एरिया है ये आपका हो जाता है नॉर्दर्न इंडिया और ये हो जाता है आपका सदर्न इंडिया। इसके नीचे आती है आपकी सतपुड़ा रेंज। तो सतपुड़ा रेंज के नीचे का जो हिस्सा है उसको हम कंसिडर करते हैं क्या, सदर्न इंडिया। और ऊपर का हिस्सा जो है उसको हम क्या करते हैं consider, this is culturally, this is not physically but culturally मैं बात कर रहा हूं। तो यहां से निकलती है आपकी गोदावरी और यहीं पे था आपका क्या, अश्मक। तो इसलिए दक्षिण भारत का एकमात्र महाजनपद कौन सा था, तो वो क्या था, अश्मक। अब इनके मैपिंग की बात करते हैं, जैसा कि मैंने बताया आपको, ये रहा आपका कंबोज और गांधार, ठीक है। यहां आता आपका कुरु, जो कि आपके दिल्ली, इंद्रप्रस्थ जो पुराना दिल्ली है, मेरठ और हरियाणा का एरिया आ गया। मत्स्य आपका यहां आ गया राजस्थान एरिया में। अवंती का एरिया बहुत बड़ा था, ये यहां पे आपका आता है उज्जैन।
इस एरिया में आता है आपका उज्जैन, ये आपकी चंबल नदी रही। नेक्स्ट इज चेदी, बुंदेलखंड वाला एरिया, ये आ गया Vats, Kashi, मगध। मगध is basically your Bihar, Jharkhand, Chhattisgarh and little bit of Bengal. Next is proper Bengal में आ जाता है आपका अंग, ठीक है, उसके ऊपर आ गया मल्ल, वज्जी, कौशल आ गया आपका हिमाचल में, यूपी में, और फाइनली पांचाल। तो this is basically the map of your, और फाइनली यहां देखिए आप अश्मक, गोदावरी और कृष्णा के बीच में अश्मक, ठीक है। This is your map of the 16 Mahajanapada. अब हम बात करेंगे रिलीजियस मूवमेंट की। तो रिलीजियस मूवमेंट बेसिकली इसलिए आए, क्यों? क्योंकि हमारी सोसाइटी बहुत कॉम्प्लेक्स हो गई थी, उसमें गोत्र का इंस्टीट्यूशन आ गया था, बहुत सारे कर्मकांड आ गए थे, और तो और जो सैक्रिफाइस थी, जो बलि का वर्णन हुआ था, वो अब ब्राह्मणों ने मैंडेटरी कर दी कि भाई पहले तो वो स्वइच्छित थी कि आप भले एक दाना दे दो, हमको कोई दिक्कत नहीं है, बट अब क्या हुआ, ग्रीड के चक्कर में ऐसा टाइम आया कि भाई सबको सरप्लस चाहिए, उसमें क्या करा उन्होंने, बलि को या सैक्रिफाइस को जो है उन्होंने मैंडेटरी कर दिया था। तो अब ये चीजें जो थी ये कहीं ना कहीं कुछ लोगों को खटकी कि यार ये चीज नहीं होनी चाहिए, हम भगवान सबके लिए है तो वो हमारे लिए क्यों नहीं है, वो किसी एक पर्टिकुलर सेक्शन के लिए ही क्यों है। तो ऐसी सोच, ऐसी विचारधाराएं बहुत सारी आई। सबसे पहले तो हमने हमारे विचारों में ही, हमारे रिलीजन में ही सुधार करने की कोशिश करी। तो बहुत सारे पंथ ऐसे निकले, बहुत सारे कल्ट ऐसे निकले। अब कल्ट या पंथ आप समझिए क्या होता है, basically these are a way of living life, ठीक है। ये एक मान्यता है, ये लोग कुछ ऐसे लोग होते हैं जो आपस में मिल जाते हैं और ये लोग एक पर्टिकुलर मान्यता बना लेते हैं, एक पर्टिकुलर चीज को मानना चालू कर देते हैं, तो ये एक अपना अलग ही सेक्शन हो जाता है या सेक्ट हो जाता है, ठीक है। तो कुछ ऐसे ही सेक्ट डेवलपमेंट में आए जो हमको देखने को मिलते हैं, जिनकी सोच, जिनकी आइडियोलॉजी बहुत ही अलग थी, बट ये लोग हिंदुइज्म से या सनातन से अलग नहीं थे। ये सनातन में ही अपना क्या थे, एक रिफॉर्म लाने की कोशिश थी, एक नया कल्ट, एक नई चीज, पंथ लेकर आने की कोशिश थी। तो ये लोग ब्राह्मणवाद से अलग नहीं थे, बट हाँ इनकी प्रैक्टिसेस जो थी वो जरूर अलग थी। तो आइए हम ऐसे कुछ कल्ट देखते हैं, कुछ ऐसी पंथ देखते हैं जिन्होंने बहुत इंपैक्ट डाला है। तो फर्स्ट इज भौतिकवादी, इसके फाउंडर थे अजीत केस कंबलिन, ठीक है। भौतिकवाद एक नया कल्ट आया जिसके फाउंडर कौन थे, अजीत केस कंबलिन थे। ये लोग क्या सोचते थे कि there is no consequences of good और बैड डीड। मतलब भाई साहब इन्होंने कर्म का तो फंडा ही हटा दिया। आपको अगर चोरी में मजा आता है ना तो आप चोरी करो, आपको अगर दान देने में मजा आता है, आपकी बेसिकली क्या है ना, यहां पे ऑब्जेक्टिव क्या अचीव होना चाहिए, that you should be satisfied.
That is the main object. ठीक है, अगर आपको ऐसे डीड करने में मजा आता है जिससे कि दूसरे को नुकसान आ रहा है तो आप वो करिए। तो दिस इज व्हाट भौतिकवादी said. Okay, got me, this is what भौतिकवादी सेड। नेक्स्ट हम आते हैं अक्रियवादी पे। अक्रियवादी के फाउंडर कौन थे? पूरब कश्यप थे। ये बोलते थे कि कोई भी कर्मा नहीं है, कोई भी डीड नहीं है और कोई भी रीबर्थ नहीं है, जो है वो यही जन्म है, जो करके जाना है वो इसी कर्म में करके जाना है, इसी जन्म में करके जाना है। ठीक है, this two are somewhat a little similar, but they used to believe in rebirth and they did not used to believe in rebirth. Next आते हैं आजीवक। आजीवक अपने आप में काफी फेमस हुए थे क्योंकि इनको मौर्य सम्राट बिंबिसार ने भी प्रमोट करा था, उसको राजकीय वो भी घोषित करा था, धर्म भी घोषित करा था। साथ ही साथ अशोक ने आजीवकों को गुफाएं भी प्रोवाइड करी थी। अशोक के बाद के लोगों ने भी आजीवकों को काफी कुछ प्रोवाइड करा था। तो आजीवक जो कल्ट है ये काफी फेमस हुआ है। इसके फाउंडर थे मखलीपुत्त गोसाल। क्या थे? मखलीपुत्त गोसाल। इनका कहना था कि जो आत्मा है इसको एक फिक्स्ड नंबर ऑफ साइकिल से गुजरना ही है। ठीक है, अब आप समझिए फर्स्ट ऑफ ऑल कंसेप्ट जो आत्मा का मैंने आपको समझाया था, तो अब रीबर्थ का थोड़ा कंसेप्ट या आप मोक्ष की बात हम आप, आपसे हमने करते हैं। मोक्ष का फंडा यह है कि मोक्ष का मतलब यह है कि जो साइकिल ऑफ रीबर्थ है, लाइफ, डेथ एंड रीबर्थ, ये जो साइकिल है, जब इससे आत्मा मुक्त हो जाती है तो उस आत्मा को मोक्ष प्राप्त हो जाता है। ठीक है, अब क्या होता है कि हम हमारे जीवन में हमने कोई भी कर्ज लिया होता है, कोई भी दान लिया होता है, तो उसको हमको चुका के ही जाना है। अगर ऐसा कोई ध्यान, ऐसा कोई दान हमने नहीं चुकाया, ऐसा कोई कर्ज हमने नहीं चुकाया, तो we have to take rebirth. Now there are n number of peoples, you can take rebirth in any family, any personality, any section of the society, any dynasty. और उसके बारे में आपके पुनर्जन्म के कर्ज के या प्रीवियस ईयर के कर्ज के बारे में आपको नहीं पता, तो जब तक आप उस चीज को चुका नहीं देते तो आप रीबर्थ लेते रहोगे, लेते रहोगे, लेते रहोगे, आपको मोक्ष की प्राप्ति नहीं होगी। अंडरस्टूड? तो जो आजीवक थे वो ये बोलते थे कि आप कुछ भी कर लो, आप कैसे भी डीड्स कर लो, आपकी आत्मा को एक फिक्स्ड नंबर ऑफ साइकिल से गुजरना है। ठीक है, जो हम बोलते हैं ना सात जन्म, आठ जन्म, नौ जन्म, तो आपकी आत्मा को फिक्स्ड नंबर ऑफ साइकिल से गुजरना है, उसके बाद ही उसको फ्रीडम मिलेगी या मोक्ष मिलेगा। तो it does not matter what you do and what you don't do. Okay, next आते हैं हम नियतिवादी पे। इसके फाउंडर थे पाकुद कच्चायन, कच्चायन। इनके क्या था, एवरीथिंग इज प्री डिसाइडेड। ये और सिंपल, इन्होंने कहा यार सब विधि का विधान है, यहाँ माथे पे लिखा हुआ है, जो होना है हो जाएगा, मरना है कल ही मर जाओगे, राजा बनना है परसों ही राजा बन जाओगे, ठीक है। तो बहुत ही सिंप्लीफाइड थिंकिंग ये लोग लेकर आए थे, they were not complicated, but ये इतनी पॉपुलैरिटी इसलिए गेन नहीं कर पाए because they were still all, all these sects were still part of Brahmanism, और वर्ण व्यवस्था इनको फॉलो करनी ही थी। वर्ण व्यवस्था ही एक ऐसा प्रॉब्लमेटिक थिंग थी जो कि बाकी सेक्ट्स को, बाकी वर्णों को रोकती थी। ओके, सो जब तक कोई इंसान इस वर्ण व्यवस्था की अपोज नहीं करेगा तब तक ये चेंजेस लाना मुश्किल होगा। हालांकि they brought a very simplified theory, a very simplified style of living life, but they were not as successful as Jainism और बुद्धिज्म। नेक्स्ट आते हैं आपके अनिश्चयवादी। इसके फाउंडर थे संजय वेटलीपुत्त। ये बोलते थे कि आइदर देयर इज हेवन और हेल और देयर इज नथिंग। ये और कंफ्यूज थे, ये बोलते थे कि यार या तो हेवन होगा और अगर हेवन होगा तो हेल होगा, ठीक है, बैलेंस ऑफ द नेचर होना चाहिए, every action has an equal and opposite reaction. अगर हेवन है तो हेल भी है और नहीं तो कुछ भी नहीं है। अपन सब लोग क्या है, एक बहुत बड़े कॉस्मोस में एक बहुत छोटी सी बिप है। अंडरस्टूड? ये थोड़ा और आध्यात्मिक, स्कॉलिस्टिक या एक बहुत ही गहरी सोच में चले गए, ठीक है, अंडरस्टूड। सो ये था आपका अनिश्चयवादी। ये निश्चय ही नहीं कर पा रहे थे, they were not able to decide what is the reality and what is not. अब आते हैं हम फाइनली Jainism पे। Jainism इस पर्टिकुलर टॉपिक का बहुत हाईलाइटेड चीज है, यहां से काफी क्वेश्चंस उठते हैं और ये क्वेश्चनर्स को या एग्जामिनर्स को बहुत अट्रैक्ट करता है, because it is something different from the political scenario which is going on right now in Mahajanapada, Janpad और your Vedic period. Okay, Jainism की जब हम बात करते हैं तो ये भी एक नई आइडियोलॉजी लेकर आए, ये लोग भी कुछ नई मान्यता लेकर आए, ठीक है। तो हम बात करेंगे इसके स्टार्टिंग से और लेके चलेंगे इसको एंड तक, द डिवीजन ऑफ Jainism. सबसे पहले बात करें, Jainism was established by their first Tirthankar Rishabh Dev. Rishabh Dev का दूसरा नाम आदिनाथ भी है। कई लोग इनको बोलते हैं कि ये राजा भरत के पिता थे, ठीक है। ऋषभ देव की दो बीवियां थी, उनमें से एक बीवी का सबसे बड़े बेटे थे राजा भरत, उनके पिता थे, और ये इक्ष्वाकु वंश से आते हैं, जिस वंश से भगवान राम आते हैं। तो he was somewhat related to Lord Ram, और कहीं ना कहीं लोग इनको भी विष्णु का अवतार मानते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब आया आपके सामने टर्म ये सर तीर्थंकर क्या है, ठीक है। तीर्थंकर बेसिकली एक Jainism में एक ऐसा टर्म है जो उन लोगों के लिए यूज होता है जिन्होंने सेल्फ नॉलेज गेन करा हो।
ठीक है, कहीं इन्होंने तपस्या करी हो, इन्होंने कुछ करा हो, तप करा हो, कहीं जंगल में घूमे, कोई पहाड़ पे बैठा या कुछ करा हो, and ultimately they were able to achieve enlightenment. तो ऐसे लोग जो हैं, इन लोगों के लिए तीर्थंकर वर्ड यूज हुआ है और ऐसे सिर्फ 24 ही हुए हैं। महावीर के बाद अभी तक कोई तीर्थंकर नहीं हुआ है जिन्होंने सेल्फ नॉलेज पोजेस करा हो। ठीक है, तो ऋषभ देव जो थे, जो आदि देव थे, आदिनाथ थे आपके, वो आपके पहले तीर्थंकर थे और महावीर जो हो गए वो आपके आखिरी तीर्थंकर हो गए। अंडरस्टूड? तो जब महावीर की बात करते हैं कि सर जब ऋषभ देव ने चालू करा इस पर्टिकुलर रिलीजन को या आपके लिए बढ़ाया है, तो हम महावीर की बात क्यों करते हैं, हम महावीर को ज्यादा क्यों पूछते हैं, ऋषभ देव को क्यों नहीं पूछते? तो महावीर की जब हम बात करते हैं तो Jainism का सबसे मोस्ट डेवलप्ड फॉर्म या कह लीजिए एडवांस फॉर्म या मोस्ट पॉपुलर फॉर्म जो हुआ वो महावीर ने करा। ये इनकी बदौलत ही थी कि Jainism इतना पॉपुलर बन पाया। इसी वजह से ऐसा नहीं है कि हम ऋषभ देव को नहीं पूछते या उनकी हम बात ही नहीं करते, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। But yes, amongst the 24 Tirthankars Mahavir is one of the most famous person. Rishabh Dev के बारे में बहुत एक इंपॉर्टेंट फैक्ट भी है दोस्तों कि ऋषभ देव का नाम ऋग्वेद में भी लिखा हुआ है। एग्जैक्टली, ऋषभ देव का नाम ऋग्वेद में मेंशन्ड है। साथ ही साथ अरिष्टनेमी का भी है, जो एक और तीर्थंकर हुए थे। ठीक है, दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग कि ये लोग उस टाइम से एक नया रिलीजन चलाने की कोशिश कर रहे थे, बट अल्टीमेटली इनको सक्सेस कब मिली? महावीर के टाइम पे सक्सेस मिल पाई। चलिए आगे देखते हैं। तीर्थंकर मैंने आपको समझाई दिया। अब आता है वर्ड जैन। वर्ड जैन जो है वो उसका रूट वर्ड है जिन। ठीक है, जिन जो है, जिन का मतलब है एक ऐसा इंसान who is victorious above his all desire. That means उसने अपनी छह इंद्रियों को, अपनी डिजायर्स को, अपनी तृष्णा को, सबको उसने क्या कर लिया है, उस पर विक्ट्री पाली है। तो ऐसे लोगों को हम क्या बोलते हैं, जैन बोलते हैं। तो फाइनली ये जो रूट वर्ड था जैन, यही कन्वर्ट हो गया, आगे क्या हुआ, जैन हो गया। अब हम बात करेंगे वर्धमान महावीर की, because he was the one of the main important person who popularized Jainism into India. Birth की बात करें तो 540 बिफोर क्राइस्ट और बिफोर कॉमन एरा था। अब ये डेट जो है ये आपकी ओल्ड एनसीईआरटीज में मेंशन्ड है, इसलिए वहां से ये ली गई है। Next is place of birth की बात करें तो कुंडलग्राम नियर वैशाली, करंट बिहार, यहाँ पे इनका जन्म हुआ था। इनके फादर कौन थे? इनके फादर सिद्धार्थ थे। ये बुद्ध वाले सिद्धार्थ नहीं है, ये एक अलग सिद्धार्थ हैं। ठीक है, ये क्या थे? ये क्षत्रिय थे और अपने जाटक क्लैन जो थी उसके ये हेड हुआ करते थे। और जाटक क्लैन कहां आती थी? आपके कुंडल विलेज में जाटक क्लैन थी, ये आती थी आपके वज्जी रिपब्लिक में या वज्जी गणराज्य में। जैसा कि मैंने आपको समझाया था कि जो गणराज्य हुआ करते थे ये क्या होते थे, ग्रुप्स के हेड होते थे और उन हेड अपने उसके हेड चुनते थे, फर्दर चुनते थे। तो ऐसी जो जाटक क्लैन थी, जाटक क्षत्रिय थे, कहाँ के? आपके कुंडल ग्राम के थे या कुंडल विलेज के थे, उनके हेड जो थे वो सिद्धार्थ थे। और सिद्धार्थ किसके फादर हुए? फादर हुए किसके? वर्धमान महावीर के।
बात करते हैं उनकी मदर की, तो त्रिशाला थी। त्रिशाला कौन थी? त्रिशाला लिच्छवी रिपब्लिक चेटक, इसको चेतक मत पढ़िएगा, इसका नाम है चेटक, ठीक है। जो चेटक थे, जो लिच्छवी गणराज्य के राजा हुआ करते थे, मतलब जो प्राइम मोस्ट हेड पर्सन थे, उनकी सिस्टर थी, ठीक है। तो मतलब ये सीधे कहां से प्योर राजपूत ब्लड थे, ये प्योर क्षत्रिय ब्लड थे, ठीक है। अब आते हैं वाइफ पे। वाइफ का नाम था यशोदा, ये कृष्ण वाली यशोदा नहीं है, दूसरी है। डॉटर की बात करें तो प्रियनाम दर्शना इनका नाम था, इनकी डॉटर का। और इनके सन इन लॉ की बात करें तो इनके सन इन लॉ का नाम था जमाली। जमाली के बारे में बहुत एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि जमाली ही ऐसा पहला पर्सन था जिसने महावीर को क्रिटिसाइज करा या उनके बारे में आप कह लीजिए एक नेगेटिव कमेंट करा या नेगेटिव एस्पेक्ट फैलाया। बाद में जाके जमाली ही उनसे इतना इंस्पायर हुए, उनसे इतना प्रभावित हुए कि he became his first disciple. मतलब आप किसी एक पर्सन की आइडियोलॉजी किस हद तक चेंज कर सकते हैं, वो महावीर ने आपको सामने बता दिया कि एक पर्सन जो उनको हेट करता था, उनके बारे में क्रिटिसाइज करता था, ultimately he was the first person who got influenced and became the first disciple of Mahavir himself. ये सब इंफॉर्मेशन जो है ये आपके एमसीक्यू फॉर्मेट में है और यही एमसीक्यू फॉर्मेट आपको डायरेक्ट क्वेश्चन भी उठा सकता है। It is just that you need to recognise the correct option. Next आते हैं एनलाइटनमेंट की बात करते हैं। महावीर ने क्या करा, अपनी गृहस्थ जीवन जिया और एक पर्टिकुलर एज पे आके उन्होंने अपने बड़े भाई नंदीवर्धन, उनके बड़े भाई कौन थे? नंदीवर्धन, इनसे परमिशन ली। अब इनसे परमिशन ली क्या कि यार भैया अब मैं क्या है ना, अब मैं छोड़ना चाहता हूं अपना घर पर, मैं अब लोगों की भलाई के लिए काम करना चाहता हूं, मैं कुछ, मेरे मन में कुछ ऐसे सवाल हैं जिनके जवाब मैं खोजना चाहता हूं और ये जवाब गृहस्थ जीवन में रह के मुझे नहीं मिल पाएंगे। तो I need to leave my house and I need to go meditate और do any kind of thing which will help me to gain the knowledge, the answer of these questions. ठीक है, जैसे लाइफ के बाद में क्या होता है या why is this particular scenario going on, how can we change it and all these kind of things. तो नंदीवर्धन के से परमिशन लेनी क्यों पड़ी, दैट इज इंपॉर्टेंट। जब हमने वैदिक पीरियड, लेटर वैदिक पीरियड पढ़ा था तो हमने ये देखा था कि सोसाइटी का नेचर कैसा हो गया है, पितृसत्तात्मक हो गया, हो गया है या पैट्रियार्कियल हो गया है, राइट। अब नंदीवर्धन क्योंकि बड़े भाई रहे तो परमिशन लेना इनसे जरूरी था। अगर नंदीवर्धन परमिशन नहीं देते तो he could not have left his house, he would keep on convincing Nandivardhan until unless he gave the permission. ठीक है, चलिए क्या हुआ कि इन्होंने 12 साल तक इन्होंने तप करा, till 12 years he meditated properly under a sal tree. तो इसीलिए साल का ट्री जो है वो Jainism में बहुत रिलीजियस माना जाता है। And finally at the age of 42 he attained enlightenment, he attained the paravidya, the spiritual knowledge, and the bank of Rajupalika river.
राजूपालिका रिवर के बाजू में ये बैठे, इनको एक साल वृक्ष मिला, उस पे इन लोगों ने बिल्कुल बैठ के 12 साल तक तप करा, तपस्या करी कि इनको एनलाइटनमेंट मिल जाए। And finally at the age of 42 he got enlightenment. जब इनकी फर्स्ट फीमेल की बात कर, फीमेल स्टूडेंट की बात करते हैं तो उसका नाम था चंपा, ठीक है। फर्स्ट प्रीचिंग, इनकी फर्स्ट टीचिंग की बात करते हैं तो on the bank of Varkara river in Rajgir. Rajgir किसकी कैपिटल थी? मगध की थी, एग्जैक्टली, ठीक है। तो ये सब बेसिक इंफॉर्मेशन है अबाउट Jainism. अब हम बात करेंगे Jainism की टीचिंग्स के बारे में कि इन्होंने एक्चुअली क्या-क्या टीचिंग्स दी है। तो नेक्स्ट आते हैं हम अपन Jainism की टीचिंग्स पे या teachings of Jainism पे। So the first thing that we going to learn in the in this is particularly your पंच महाव्रत या कि पांच महाव्रत। ये एक ऐसी चीजें हैं या ऐसी गाइडलाइंस है which you need to follow properly, तो इसलिए इनको बोला गया है महाव्रत। और ये ऐसी चीजें हैं जिसको फॉलो करना कहीं ना कहीं एक अनबैलेंस्ड पर्सन के लिए या आप कह लीजिए एक नॉर्मल पर्सन के लिए it's a little tough. I am not saying it's very tough but yes it's a little tough. तो आइए देखते हैं कि हम ये पंच महाव्रत कौन-कौन से हैं। पहला है अहिंसा, that is non violence. You don't need to kill any animal, okay, always follow non non violence, अहिंसा को फॉलो करते रहिए। नेक्स्ट इज सत्य, हमेशा सत्य बोलिए, हमेशा सत्य का साथ दीजिए, जो भी सही चीज है, ठीक है, उसी के साथ आप बने रहें। नेक्स्ट इज अपरिग्रह। अपरिग्रह का मतलब यह होता है कि आप धन संचय ना करें, ठीक है, that means you do not hold or you do not acquire a lot of property or lot of money, so that there can be a balance in your life. You can live your life peacefully. You don't have much mental pressure, you don't have much tension. जितना आपको जरूरी है आपके सर्वाइवल के लिए, उससे थोड़ा सा ही ज्यादा, ज्यादा से ज्यादा आप कमा सक-, कमाइए, और अगर उससे एक्सेस आता है तो आप उसको दान करिए, ठीक है। This is what Jainism teaches us. Next is your अस्तेय। अस्तेय का मतलब ये होता है कि चोरी बिल्कुल नहीं करना, या ऐसे थॉट्स मन में लाना कि भाई हम किसी का ये चुरा लें, किसी से वो ले लें, तो ऐसी चीजें बिल्कुल भी नहीं करना। जब हम इन पहले चार महाव्रत की बात करते हैं तो ये हमारे 23वें तीर्थंकर पार्श्वनाथ ने दिए थे। किसने दिए थे? ट्वेंटी थर्ड तीर्थंकर पार्श्वनाथ ने ये हमको ये चार जो महाव्रत हैं ये दिए थे। जो पांचवा महाव्रत है ब्रह्मचार्यता, ये हमको किसने दिया था? भगवान महावीर ने। किसने दिया था हमको? भगवान महावीर ने। तो ब्रह्मचारिता is basically abstinence, you do not get involved in life of your, your family life, you do not start a life, you refrain from having those kind of sense and live a life of very being very free from any kind of family और सो। सो ये जो था ये किसने ऐड करा था? महावीर ने, ठीक है, भगवान महावीर ने इसको ऐड करा था।
नेक्स्ट आते हैं अपन त्रिरत्न पे। त्रिरत्न से पहले समझना पड़ेगा कि उसके पीछे की फिलॉसफी क्या है। Jainism बोलता था कि सब जगह दुख है, ठीक है। What they used to say that everywhere there is दुख और सॉरो, राइट। अब इस सॉरो की वजह से क्या होगा, इसका रीजन क्या है, आपके डीड्स हैं, जो आप कर्म करते हैं वो ही इसके पीछे का रीजन है, ठीक है। अब इससे क्या होता है, इससे बर्थ और रीबर्थ आता है, राइट। जैसे कि मान लीजिए आपने अच्छा करा या मान लीजिए आपने बुरा करा, ठीक है, तो जो भी आपने इस लाइफ में करा होगा उसका कहीं ना कहीं आपको नेक्स्ट बर्थ में आके भोगना जरूर पड़ेगा। ये हमारा कर्मा का भी कंसेप्ट कहीं ना कहीं सेम ही है, ठीक है। तो इसलिए डीड्स की वजह से क्या होता है, बर्थ होता है और रीबर्थ होता है, राइट। और इन्हीं साइकिल से, बर्थ और रीबर्थ की साइकिल से फ्री होना हम क्या बोलते हैं, निर्वाणा बोलते हैं या हम मोक्ष को बोलते हैं, ठीक है। And every cult, every panth, every new religion always attain और always thrive for attaining this moksha और दिस निर्वाणा, राइट। तो अब क्या होता है, इसका सोल्यूशन भी उन्होंने दिया कि भैया इसका क्या सोल्यूशन है कि हम जो ये जीवन का चक्र है इससे फ्री हो जाए, हमें मोक्ष मिल जाए। तो उस जीवन का चक्र का से फ्री होने के लिए था कि you need to follow Triratna, ठीक है। What you need to follow, you need to follow Triratna और द थ्री बेसिक जेम्स। अब वो क्या है, पहला है सम्यक दर्शन, नेक्स्ट है सम्यक ज्ञान और सम्यक चरित्र। सम्यक दर्शन की मैं बात करूं तो basically you always stay with what is true, what is your best thing that that is there, ठीक है। आप अपना एक जो दर्शन है उसको बैलेंस्ड करके रखिए, अपनी फिलॉसफी, अपनी थिंकिंग जो है उसको बैलेंस्ड करके रखिए। नेक्स्ट is सम्यक ज्ञान, जो भी नॉलेज आपको मिल रहा है make sure that knowledge is good and it is not corrupting your life. Next is सम्यक चरित्र, that means your character. You should keep your character very clean, very soft and which is always helping some other person. So by following these three, three ratnas, you can actually get close to moksha or the ultimate step of the life. आगे देखते हैं कि और क्या-क्या चीजें थी। तो Jainism did not believe in God. ये बोलते थे कि भैया भगवान नहीं है, इंसान है, इंसान परफेक्ट हो सकता है, ये इनकी बिलीफ थी, ठीक है। ये किसी भी एक पर्टिकुलर गॉड में नहीं मानते थे। Yes, they used to meditate so that they can connect to the divine और you could say one energy, ठीक है। बट गॉड की मान्यता कि भगवान है या नहीं है ये उनमें नहीं थी। हालाँकि they used to believe in the concept of आत्मा, कि भाई एक आत्मा है और एक उससे बड़ी एक एनर्जी है, और आत्मा अल्टीमेटली कहाँ जाके मिलना चाहती है, उस एनर्जी में मिलना चाहती है, आत्मन और परमात्मा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कि they believed in the deeds and rebirth. आप अपने कर्म के हिसाब से आपका रीबर्थ होगा, आपने बहुत बेकार कर्म करे हैं तो आपका नेक्स्ट जन्म इसमें होगा, उसमें होगा, और ये सब चीजें जो है डीड्स और रीबर्थ के बारे में, जो बर्थ और रीबर्थ के बारे में चक्र है उसमें ये लोग बिलीव करते थे। Next is they criticise the वर्ण सिस्टम।
अब दो चीजें हैं, एक ये पॉइंट है criticise the वर्ण system and they preached और दे टॉट इन प्राकृत लैंग्वेज। ये बहुत जरूरी है समझना क्योंकि इन्हीं दो पॉइंट के पीछे कहीं ना कहीं Jainism की पॉपुलैरिटी छुपी हुई है, ठीक है। First of all is they criticise the वर्ण सिस्टम। वर्ण सिस्टम में क्या हो रहा था, कुछ पर्टिकुलर वर्ण ऐसे थे, they were being deprived of the religious acts, religious deeds, right. क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं एक पर्टिकुलर सेक्ट का या एक पर्टिकुलर वर्ण का डोमिनेंस था, and they used to prefer that this particular religious knowledge should be contained in their वर्ण only, not giving on to somebody else. फिर क्या हुआ, बाद में थोड़ी सिचुएशन चेंज हुई, they started getting a little greedy, right? So now they are offering their religious deeds or religious rites only to those who can afford these particular things. तो जितना ही बड़ा यज्ञ होगा उतनी बड़ी बलि लगेगी और उतनी ही ज्यादा इनको पैसे देने पड़ेंगे या बलि देनी पड़ेगी, राइट। तो कुछ ऐसे लोग जरूर थे, कुछ ऐसे वर्ण थे those who could not afford him. उन्होंने सोचा कि यार हम या हमारा ही भगवान ऐसा क्यों है कि जो हमें नहीं चाहता और दूसरे वर्णों को चाहता है, है ना। तो इसीलिए महावीर बुद्ध जो थे, दोनों के दोनों जो थे, इन्होंने वर्ण सिस्टम को क्रिटिसाइज करा और इससे क्या हुआ ना, इससे वो दो पर्टिकुलर वर्ण जो हैं वो बहुत अट्रैक्ट हुए, ठीक है। अब आप समझना, मेरी पॉपुलेशन बेस समझना भाई। एक अगर मैं बात करूं, पहले थे आपके कौन, ब्राह्मण, फिर क्षत्रिय, शूद्र, वैश्य और फाइनली शूद्र। तो पहले के दो जो थे, ठीक है, these were quite dominant over the society, right. इन ये नीचे के दो वर्ण जो थे, they were being discriminated and deprived of their certain religious rights, ठीक है। अब क्षत्रिय भी क्यों ब्राह्मणिज्म या आप कह लीजिए हिंदुइज्म को सपोर्ट करते हैं, because they were able to afford the rituals, the deeds and all the particular things that a Brahman wanted while performing any kind of sacrifice or any religious yajna. Understood? क्योंकि ये उसको अफोर्ड कर सकते थे, इसलिए ब्राह्मणों ने इनको भी बहुत अच्छे से कहा कि नहीं नहीं आप तो अरे ये हो वो हो, आप तो ये यज्ञ कराओ, आप तो वो यज्ञ कराओ, ठीक है। और वो तो राजा ठहरे, क्षत्रिय तो those were the people who used to protect and the ruling clan, right. तो उनके पास तो टैक्स आ रहा है, धन की कोई दिक्कत है नहीं, है ना। तो these two were quite happy in Hinduism. अब जब हम हिंदू की बात करते हैं तो इनको भी भगवान चाहिए, इनको भी कुछ ऐसे चीजें चाहिए जो, जो ये फॉलो कर सके, ठीक है। अब ये क्या है, इनको फॉलो नहीं करने दे रहा, डिस्क्रिमिनेट कर रहा है इनके अगेंस्ट में, राइट। तो इनको कोई ना कोई तो चाहिए, एक गैप आ गया। और पॉपुलेशन वाइज में बात करूं तो इन दो का percentage is relatively less than these two, आज भी अगर आप उठा के देखेंगे इंडियन की पॉपुलेशन, ऑल्दो हमारी इंडियन ऑफ गवर्नमेंट कभी ऐसे वर्ण सिस्टम में डिवाइड नहीं करता, और मैं भी इस चीज़ को बहुत क्रिटिसाइज करता हूँ personally, but still if you see, if you logically to understand this particular situation, if you see the today's population as well, these two persons और these two sects are one of the most in your population. ठीक है, जब ये पॉपुलेशन में ज़्यादा है और इनको क्या डिप्राइव हो रहा है या डिस्क्रिमिनेट हो रहा है इनके अगेंस्ट में, तो इनका एक क्या आ गया, एक सोशल या रिलीजियस गैप आ गया, एक वैक्यूम क्रिएट हो गया। ठीक है भाई, अब हम क्या करेंगे, हम किसके पास जाएंगे? तो फिर बिल्कुल ऊपर से बत्ती जली, एक इंसान नीचे आए और उन्होंने कहा कि वर्ण सिस्टम बेकार है। कहने यार ये आदमी सही बोल रहा है, इसने वर्ण सिस्टम को क्रिटिसाइज कर दिया सबके सामने। और उस टाइम पे वर्ण सिस्टम को क्रिटिसाइज करना अपने आप में बहुत बड़ी बात थी, हर कोई कर नहीं सकता था, राइट, बट इस इंसान ने कर दिया, तो कल ना यार अपन इसी के पीछे चलेंगे। ठीक है, तो जो पॉपुलराइजेशन का मोटिव था, जो पॉपुलराइजेशन के बीच का आप कह लीजिए पर्पस था या रीजन था, वो कहीं ना कहीं यही था कि ये वर्ण सिस्टम को क्रिटिसाइज करते थे। ठीक है, दूसरी चीज मैं बात करूं कि दे प्रीच्ड इन प्राकृत लैंग्वेज। अब आप जानते हैं कि ऊपर के दो जो वर्ण थे, they used to basically converse in Sanskrit. अब सब किसी को तो संस्कृत आती नहीं है, है ना, तो क्या होता था, जो प्राकृत लैंग्वेज थी ये उस टाइम की लोकल लैंग्वेज हुआ करती थी। ठीक है, ये आम चाल या बोल चाल की भाषा हुआ करती थी, जो पीपल, जैसे कि हम कई बार होते हैं ना गांव में जाते हैं, हम गांव की भाषा देखते हैं, भाई यहाँ की शहरों की भाषा थोड़ी अलग होती है, तो वो आम बोलचाल की भाषा होती है। तो वो इन्होंने क्या करा, इसमें प्रीचिंग देना चालू करी। अब जैसे कि आप समझिए इस चीज को, आप अपने घर में हवन करवाते हैं, तो जो पंडित है या जो ब्राह्मण आपके यहाँ पे हवन करने आ रहा है, वो श्लोकों को किस में बोलता है, वो संस्कृत में बोलता है, राइट। और अपन क्या कहते हैं, क्योंकि भाई देखिए संस्कृत को हम एज अ सेकेंड लैंग्वेज नहीं लेके चलते, राइट, हमारी मदर टंग हिंदी है, सेकंड लैंग्वेज ज्यादातर हम नॉर्थ इंडिया में किसको लेके चलते हैं, इंग्लिश को लेके चलते हैं, जो कि कहीं ना कहीं it's, it's a question mark, right. तो हम क्या करते हैं, हवन के सामने ऐसा हाथ जोड़ के बैठे रहते हैं कि हाँ पंडित जी ने खत्म करेंगे, अब अपन बाहर जाएंगे, अब अपन खाना खाएंगे। ठीक है, भले ही बेचारा वो संस्कृत में कुछ भी बोल रहा हो, पर कहीं ना कहीं हमको जो बोलता है, जो वो उस मंत्रों का उच्चारण करता है, उसका मतलब हमें समझ में नहीं आता है। और गलती से आपने मतलब पूछ लिया तो अगर वो बहुत अच्छा पंडित हुआ, राइट, मतलब एक लिबरल पंडित हुआ, तो, तो वो आपको मतलब भी समझाएगा, नहीं तो कई बार तो ये लोग ऑफेंड भी हो जाते हैं, राइट, कि यार ये हम पे क्वेश्चन मार्क उठा रहा है, हमारे काम पे, हमारे मंत्र के उच्चारण पे क्वेश्चन मार्क उठा रहा है, मतलब बताओ यार, है ना। So we have to be very careful when this kind of things are happening in our home. तो सिमिलरली अब क्या होगा कि अगर मान लीजिए कोई ऐसा ब्राह्मण भी था जो संस्कृत में आपको प्रवचन दे रहा था या कुछ नॉलेज दे रहा था, तो ये दोनों सेक्शन तो उसको समझ ही नहीं पा रहा, है ना। कल ना यार ये भाई साहब कुछ बोल रहे हैं, है ना, बड़ा अच्छा सा बोल रहे हैं पर कुछ बोल रहे हैं समझ में नहीं आ रहा, राइट। यही है सिंपल सी फंडा। अब मैं अगर भाई आप लोग जो हो स्कूल में भी पढ़ रहे हो, ठीक है, स्कूल में जैसे मान लीजिए आप इंग्लिश मीडियम में जाते हैं, ठीक है, इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़ रहे हैं, आपकी टीचर जो है she is और he is fixating on English, वो इंग्लिश में ही आपको चीज़ें समझा रहा है। बट व्हाट हैपेंस कि कई बार क्या होता है, क्योंकि हमारी मदर टंग, हमारी फर्स्ट टंग इंग्लिश नहीं है, इसलिए कुछ कंसेप्ट हमको उस टाइम पे समझ में नहीं आते हैं, राइट। सिमिलरली इन लोगों की बात भी यही थी कि इनकी फर्स्ट टंग या जो इनको संस्कृत थी, इनकी बेसिक नॉलेज नहीं थी, तो ये लोग किसमें बेटर समझ पाते थे, प्राकृत में। अब आपको वही टीचर जो आपके स्कूल का टीचर है, वही अगर आपको हिंदी में पढ़ाना चालू कर दे ये कंसेप्ट्स, जैसे साइंस पढ़ाना चालू कर दे, भाई टर्मिनोलॉजी इंग्लिश में रखे, बट अगर उसके कंसेप्ट्स हो गए, जो उसका एक्सप्लेनेशन है वो अगर हिंदी में देने लग जाए या आपकी मदर टंग में, मान लीजिए अगर आप मराठी है तो और आपको मराठी में समझाने लग जाए, राजस्थानी है तो मारवाड़ी में समझाने लग जाए, तो वो आपके दिमाग में बहुत अच्छे से बैठेगा। तो कहीं ना कहीं लोगों को अट्रैक्ट करने का क्या रीजन था, ये प्राकृत लैंग्वेज। और दूसरा रीजन क्या था कि criticisation of your वर्ण system. Understood, I hope I am quite clear. Next आते हैं, इन्होंने कुछ थ्योरी भी दी थी, जैसे स्यादवाद की, अनेकांतवाद की। अब इसके डीप में हम नहीं जाएँगे बिकॉज हमारा पेपर सब्जेक्टिव नहीं है, ठीक है। तो आपको बस ये याद रखना है कि महावीर ने कौन सी थ्योरीज दी थी, कौन से फिलोसफीज या प्रिंसिपल्स दिए थे, तो स्यादवाद या अनेकांतवाद, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट आते हैं अपन जैन लिटरेचर पे। Jainism के टाइम पे Jainism पॉपुलर हुआ तो लोगों ने लिखना भी चालू करा, उसमें कई मॉन्क्स भी हुए, कई बहुत स्कॉलस्टिक मॉन्क्स भी हुए जो बहुत अच्छे पढ़े लिखे थे, ठीक है, and they wanted to write something and they could write in very brilliance. So ऐसे कुछ जैन लिटरेचर हमें देखने को मिलते हैं जहाँ से हमें Jainism के बारे में भी इंफॉर्मेशन मिलती है, वहाँ के पॉलिटिकल और सोशल लाइफ के बारे में भी, या उस टाइम के पॉलिटिकल सोशल लाइफ के बारे में भी हमें इंफॉर्मेशन मिलती है। तो पहला है आपका सांख्य दर्शन। अब ये सांख्य संख्या नहीं है, ठीक है। जब हमने सांख्य दर्शन एक अलग पढ़ा था हमारे सिक्स फिलोसॉफिकल फिलोसॉफिकल स्कूल्स में, तो that means it means numerics, but now it is not, this is basically philosophy. तो philosophical ideas and the teachings of Jainism इसमें है, ठीक है। Literature written in Ardhamagadhi language, that means again a local language, ठीक है। बोलचाल की भाषा जो है ये इसी से कहीं ना कहीं हमारी हिंदी भी डेवलप हुई है, ठीक है। तो ये किसमें लिखी थी, अर्धमागधी में लिखी थी। नेक्स्ट आता है कल्पसूत्र, ये लिखी थी भद्रबाहु ने, संस्कृत लैंग्वेज में लिखी थी। ये देखिए, ये थोड़े मतलब हाई फाई वाले लोग थे, ठीक है। इन्होंने क्या संस्कृत में लिख दी और उसमें क्या करा, बायोग्राफी ऑफ तीर्थंकर्स। अब आपको क्या लगता है कि मतलब इनको क्या हुआ होगा, एकदम से कोई बिच्छू तो नहीं काट गया कि इनके मन में जहर आ गया कि नहीं यार अपना संस्कृत में लिखूँगा।
क्या हुआ होगा, आप क्या, क्या लगता है आपको? Basically he wanted to target the upper two section of the society कि यहाँ पे भी Jainism फैले, क्योंकि अगर यहाँ Jainism फैलेगा, स्पेशली क्षत्रियों में अगर Jainism फैलेगा, तो कहीं ना कहीं हमारे रिलीजन को संरक्षण मिलेगा। लाइक फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य जो थे, जिन्होंने मौर्य डायनेस्टी की नींव रखी थी, जिन्होंने मौर्य डायनेस्टी को एस्टैब्लिश करा था, वो Jainism को फॉलो करते थे। तो अब अगर इतना बड़ा आदमी Jainism को फॉलो कर रहा है तो कहीं ना कहीं उसके इन्फ्लुएंस में आके जो उससे विनीत हैं वो भी फॉलो करेंगे। भाई आज आप लोग क्या करते हैं भाई, देखते हैं कि हाँ यार ऋतिक रोशन ने ये वाला आर्म बैंड पहना तो अपने को भी यही चाहिए बाबा, ठीक है, तो यही होना ना, they are basically influencing. So that is why patronage from rulers was very important. ठीक है, रूलर्स के द्वारा दिया गया संरक्षण या इसको अगर राजकीय धर्म घोषित कर दे तो, तो बहुत ही अलग बात है। जैसे अशोक ने बुद्धिज्म को क्या कर दिया था, राजकीय धर्म घोषित कर दिया था, और वो खुद भी बुद्धिस्ट बन गए थे बाद में। तो उनके टाइम पे बुद्ध, बुद्धिज्म कितना फैला, चाइना तक गया, श्रीलंका तक गया, पूरे ईस्टर्न एशिया में गया, राइट, अंडरस्टूड। तो ये upper two section of the society को टारगेट करने के लिए, क्षत्रियों को और ब्राह्मणों को टारगेट करने के लिए इन्होंने क्या करा, संस्कृत में लिखा। और इसमें संस्कृत में लिखा क्या, इन्होंने बायोग्राफी लिखी किसकी, तीर्थंकर्स की। भाई हमारे जो 24 तीर्थंकर हुए हैं उन्होंने क्या सोचा होगा, वो कैसे उन्होंने जर्नी करी, कैसे उन्होंने ज्ञान प्राप्त करा और अल्टीमेटली कैसे वो तीर्थंकर कहलाए। तो उनकी बायोग्राफी जो है वो कल्पसूत्र में लिखी गई है। और ये किसने लिखी है, भद्रबाहु ने लिखी है। और ये किस में लिखी है, संस्कृत लैंग्वेज में लिखी है। That is why Kalpasutra becomes very important. ठीक है, that is why Kalpasutra becomes very important. Next आता है आपके प्रमेय कमाल मार्तंड, ये प्रभाचंद्र ने लिखी थी। Next is Bhagwati Sutra, it is the biography of Mahavir. ठीक है, और इसी में हमको क्या मिलते हैं, 16 महाजनपद की हमको जानकारी मिलती है। जो हमने 16 महाजनपद पढ़े थे उसमें देखा था सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन, तो हमने किसकी बात करी थी, भगवती सूत्र की बात करी थी जो कि एक जैन टेक्स्ट है। और नेक्स्ट हमने बात करी थी अंगुत्तर निकाय की, जो कि क्या है, एक बुद्धिस्ट टेक्स्ट है। नेक्स्ट आते हैं आचारंग सूत्र, इसमें rules and regulation of Jain bhikshus हैं कि अगर आप जैन भिक्षु हैं, जैन मॉन्क हैं, तो आपको क्या रूल्स फॉलो करने चाहिए, क्या रेगुलेशंस रहने चाहिए, ये सब चीजें इसमें लिखी हुई हैं। नेक्स्ट इज आपका परिशस्त्र प्रवण, ये हेमचंद्र सूरी ने लिखी गई थी। ठीक है, तो ये थी आपके कुछ बुक्स या जैन लिटरेचर। अब आते हैं अपन कुछ अदर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स पे। तो जो चामुंड राय थे, ठीक है, he was a minister in the Ganga dynasty. ठीक है, इन्होंने क्या करा, एक आइडल या मूर्ति की इन्होंने कंस्ट्रक्शन का ऑर्डर दिया कि करना यार जो एक मूर्ति है जैन, ये ऑफकोर्स Jainism को फॉलो कर रहे थे, ठीक है, तो he felt that there is a need of an idol, ठीक है, there is a need of some monument basically कि भाई Jainism को इसके नाम से जाना जाए। ठीक है, तो इन्होंने क्या करा, गंगा डायनेस्टी के मिनिस्टर थे। श्रावण बेलागोला में ये एक जगह है, कहाँ? आपके कर्नाटक में, ठीक है। तो इन्होंने यहाँ पे क्या करा कि भगवान बाहुबली की, ठीक है, जिनको हम किस नाम से जानते हैं, गोमतेश्वर, ठीक है, तो भगवान बाहुबली की आइडल इन्होंने वहाँ खड़ी करी। खड़ी हुई आइडल है, बहुत फेमस आइडल है, उसका दूध से और कई चीजों से अभिषेक होता है और बहुत बड़ा इवेंट माना जाता है Jainism में, ठीक है। तो बाहु, अब भगवान बाहुबली कौन थे सर? हमने तो या तो आपने मेरे को पार्श्वनाथ का नाम दिया है, आपने महावीर का नाम दिया, आपने ऋषभ देव का नाम दिया। तो बाहुबली भी इन्हीं के एक पर्टिकुलर तीर्थंकर हुआ करते थे and he was the son of Rishabh Dev या आदिनाथ, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी आइडल है and it is a very standing structure, ये एक पत्थर को काट के बनाई गई आइडल है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं आपके आर्य सुधर्मा। ये एक अकेला पर्सन था जो शुरू से महावीर के साथ जुड़ा था, ठीक है, right from the days of his meditation. और उनके जाने के बाद उनके शिष्यों में से एक यही बचा था, जो ओरिजिनल शिष्य जो कह लीजिए या आप इनिशियल शिष्य जो कह लीजिए, उनमें से एक यही बचा था महावीर के जाने के बाद। तो ऑब्वियस सी बात है कि अब महावीर के जाने के बाद जो उनकी गद्दी है या जो उन आप कह लीजिए उसका इंपॉर्टेंस है, वो किधर शिफ्ट हो जाएगा या किधर को ट्रांसफर हो जाएगा, वो आर्य सुधर्मा की तरफ ट्रांसफर हो जाएगा। That is why he became one of the earliest disciple, ठीक है, of Mahavir, and he became the main preacher after the death of Mahavir, ठीक है, he became the main preacher after the death of Mahavir. Next आते हैं जैन कन्वेंशंस पे। जैन की संगीतियां हुई हैं, समितियां बैठी हैं, उन्होंने कई चीजें आपस में डिस्कस भी करी हैं। तो सबसे पहले हुई थी 300 बीसी में, कहाँ हुई थी? पाटलिपुत्र में हुई थी। इसमें क्या हुआ, इसमें chaired by Sthulabhadra, that means इस कमेटी का, इस संगीति का चेयरपर्सन कौन था या अध्यक्ष कौन था, तो वो स्थूलभद्र थे। और यहीं पे क्या हुआ कि Jainism got divided into two. ये आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि Jainism के दो सेक्ट हैं, एक है दिगंबर और एक है श्वेतांबर, ठीक है। तो पहली जो उनकी जैन संगीति हुई थी, जो पहली इनकी कन्वेंशन हुई थी, उसी में कहीं ना कहीं Jainism जो है वो दो भागों में बट गया, दिगंबर और श्वेतांबर। अभी उसको भी देखेंगे कि कैसे बढ़ गया और क्या कॉन्फ्लिक्ट्स आए थे दोनों के बीच में। नेक्स्ट देखते हैं सिक्स्थ सेंचुरी एडी। देख लीजिए आप कितनी बड़ी बात, ऑलमोस्ट मतलब 900 साल बाद आपकी दूसरी संगीति हो रही है। तो ये हुई थी वल्लभी, जो कि आज की डेट में गुजरात में है। इसके चेयरपर्सन कौन थे? क्षमा श्रवण, ठीक है। इसके चेयरपर्सन कौन थे? क्षमा श्रवण। ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हुई नहीं है इसमें, बट क्योंकि सिर्फ दो ही संगीतियां हुई हैं इसलिए दोनों संगीतियां हमको याद रखना बहुत जरूरी है। और साथ ही साथ इनके जो चेयरपर्सन है ये हमको सीधे आ सकते हैं कि भाई दूसरी जैन संगीति के चेयरपर्सन कौन थे, या who was the chairperson और who was the head of the second Jain convention held in Vallabhi. तो यहाँ पे दो चीजें इंपॉर्टेंट है, एक तो चेयरपर्सन और ये कहाँ हुई थी।
चलिए नेक्स्ट बात करते हैं अपन इसके डिवीजन की। तो क्या हुआ था कि ड्यू टू सीवियर ड्रॉट, ठीक है, ये लोग क्या ज़्यादातर कहाँ रहते थे उस टाइम पे, अगर बात करूँ 300 बीसी की बात करते हैं अगर, तो उस टाइम पे मगध बहुत बड़ा एक साम्राज्य हुआ करता था, मगध बहुत बड़ा एक क्या होता था, महाजनपद हुआ करता था, ठीक है। And it was somewhat the centre of political and social and religious life as well. हर कोई जो इंसान था वो मगध जाना चाहता था। जैसे कि आज हो गया, आपको अगर जॉब चाहिए तो आप कहाँ जाना पसंद करते हैं, आप बॉम्बे पसंद जाना पसंद करते हैं या दिल्ली जाना पसंद करते हैं, राइट। या फिर अगर आप आईटी सेक्टर में हैं तो आप कहाँ जाना पसंद करेंगे, आप पुणे जाना पसंद करेंगे, Bangalore, Hyderabad and these places where IT is on a boom, right. So for various purposes various places are there right now. Now when we talk about the 300 BC period, तो मगध पूरा का पूरा जो साम्राज्य था वो बहुत इंपॉर्टेंट था। It was the centre of your political and religious and social life, ठीक है। It was the main centre. Pataliputra कह लीजिए आप, राजगिरा कह लीजिए, ठीक है, ये सब मगध में ही थे और मगध बहुत इंपॉर्टेंट था, ओके। तो ये लोग सब मगध में रहते थे। तो इस टाइम पे क्या हुआ, एक बहुत सीवियर ड्रॉट आया। ड्रॉट मतलब सूखा पड़ा। अब सूखा पड़ा तो उससे ऑब्वियस सी बात है पानी की कमी हुई, खाने की कमी हुई, ठीक है। एंड मोर ओवर डिजीजेस होने लग गए, लोगों में डिजीजेस फैलने लग गए। तो क्या हुआ कि जो भद्रबाहु थे, कौन थे, भद्रबाहु जो थे वो अपने शिष्यों को लेके कहाँ चले गए, साउथ इंडिया में चले गए, ठीक है, इन your Karnataka area, ठीक है। कल ना यार यहाँ पे ड्रॉट है, let this drought pass away, we should relocate to different place and then you know will come back. But जो स्थूलभद्र थे, कौन थे, स्थूलभद्र जो थे, इन्होंने कहा कि नहीं मैं मगध छोड़ के कहीं नहीं जाऊंगा, और जो इनके डिसाइपल्स थे इन्हीं के साथ रहे, ठीक है। तो क्या हुआ, 10-12 साल 15 साल बीत गए। जब भद्रबाहु वापस मगध आए तो उन्होंने देखा कि स्थूलभद्र और उनके शिष्यों ने क्या कर लिया, कपड़े पहन लिए सफेद कलर के, and they used to put a mask on their face, right, which is somewhat against the religions और against the rules and regulations of a Jain monk. Exactly, ये जो जैन मॉन्क हुआ करते थे उनके रूल्स एंड रेगुलेशन के खिलाफ था। तो यहीं पे दोनों के बीच में टसल हुई, एक कॉन्फ्लिक्ट हुआ, और यहीं से जो है Jainism दो पार्ट में डिवाइड हो गया। तो जो स्थूलभद्र थे, ठीक है, इनके लोग क्या कहलाए गए, श्वेतांबर, ठीक है, और जो भद्रबाहु थे इनके डिसाइपल्स क्या कहलाए गए, दिगंबर, ठीक है। Shvetambars are those who are now wearing white clothes, having a white mask on themselves, ठीक है, and Digambars they don't wear any kind of cloth, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं आइडल्स की बात करते हैं तो they are made in Mathura style, मतलब ये ज़्यादातर मथुरा में बनी करती थी और मथुरा स्टाइल की बनी करती थी, लंबी लंबी बड़े प्रॉपर फीचर्स दिखाया करते थे। अब आते हैं डेथ ऑफ महावीर के, तो it is written as 468 BC. Again this date is according to the old NCERT.
डेथ कहाँ हुई? Under the reign of Malla king. जैसा कि मैंने जब अपन महाजनपद पढ़ रहे थे, जब हम मल्ल की बात कर रहे थे, मैंने कहा था मल्ल बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यहाँ पे महावीर की भी डेथ हुई और इसी मल्ल किंगडम में बुद्ध की भी डेथ हुई। ऐसा बोला जाता है कि एक ऐसा टाइम था जब महावीर और बुद्ध दोनों के दोनों जो थे वो दो या चार गांव के डिस्टेंस में ही थे, अपनी अपनी जगह प्रीचिंग दे रहे थे, बट और and they were contemporary to each other, दोनों के समकालीन थे, एक जैसे एक ही टाइम पे दोनों एग्जिस्ट करते थे, एक ही टाइम पे दोनों प्रीचिंग्स दिया करते थे। बट इनके पूरे लाइफ स्पैन में दोनों के, ये दोनों आपस में एक दूसरे से कभी नहीं मिल पाए। ठीक है, इट्स वेरी एस्टॉनिशिंग थिंग कि यार आप चार पांच गांव दूर होके भी आपके मन में ऐसा कि यार चलो कंपटीशन की भावना भले ही दोनों में नहीं हो, ठीक है, but at least as a person they could have met. खैर एनीवेज who is to से उस टाइम पे क्या सिचुएशन थी क्या नहीं थी। तो मल्ल किंग जो थे सुश्रीपाल, उनके रेन में इनकी डेथ हुई और कहाँ हुई? पावापुरी में, that is your Rajgir Bihar. यहाँ होती है हमारा Jainism या हमारे महावीर की डेथ। नेक्स्ट आते हैं इंपॉर्टेंट तीर्थंकर्स देख लेते हैं और उनके साइंस देख लेते हैं कि उनके, उनको किस किस साइन से पहचाना गया है। तो सबसे पहले वाले तीर्थंकर आते हैं आपके आदिनाथ या ऋषभदेव। तो पहले हैं आपके आदिनाथ, ये आपके पहले तीर्थंकर थे। क्या थे ये? पहले नंबर के तीर्थंकर थे। इनका साइन क्या था? बुल था। नेक्स्ट आते हैं आपके अजीतनाथ, ये आपके क्या थे? सेकंड तीर्थंकर थे, ठीक है। इनका था साइन क्या था इनका? एलिफेंट हुआ करता था। नेक्स्ट आते हैं आपके संभवनाथ। संभवनाथ आपके कौन से थे? थर्ड तीर्थंकर थे। इनका साइन क्या था? हॉर्स था। अब आते हैं अरिष्टनेमी पे। अरिष्टनेमी जो थे ये आपके ट्वेंटी सेकेंड तीर्थंकर हुआ करते थे। इनका क्या साइन था? शंख या सीप कह लीजिए, शंख हुआ करता था इनका साइन, जो अपन भगवान शिव के टाइम पे बजाते हैं ना, वो वाला शंख। नेक्स्ट है पार्श्वनाथ। पार्श्वनाथ का साइन क्या था? एक स्नेक था and he was the twenty third Tirthankar. Next आते हैं महावीर। महावीर का साइन क्या था? It was a lion and he was the twenty fourth Tirthankar, right. तो ये आपके तीर्थंकर्स हैं। पहले के तीन ले लिए हमने, आखिरी के तीन ले लिए। यहाँ पे ऋषभदेव की बात करें, आदिनाथ की बात करें तो इनका वर्णन हमको कहाँ मिलता है? ऋग्वेद में मिलता है। अरिष्टनेमी का भी वर्णन हमको कहीं ना कहीं ऋग्वेद में जरूर देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये थे आपके कुछ इंपॉर्टेंट तीर्थंकर्स और उनके साइंस। अब बेसिकली साइन सर करना, साइन का क्या मतलब है? जब हम पुराने टाइम की पेंटिंग्स या कुछ उत्कृष्टन देखते हैं, या जब हम क्या कहते हैं कि इंस्क्रिप्शंस भी देखते हैं, या कुछ आइडल्स देखते हैं, ठीक है, पुराने टाइम के मॉन्यूमेंट्स देखते हैं जिन पे खुदाई हुई रहती है, राइट। तो उसमें क्या था, रादर देन मेकिंग ऋषभदेव, ठीक है, what they used to make, they used to make a bull, ठीक है, that bull represented what Rishabhdev, कि भाई अगर एक बुल जा रहा है लोगों को बीच में से, तो that means he Rishabhdev was going from between a particular crowd of people, ठीक है। तो ऐसे ही क्या था, इन इनके थ्रू, इन सिग्नल्स के थ्रू, इन साइंस के through, what they used to do, they used to represent the Tirthankars, ठीक है। चलिए So basically ये है Jainism. सो Jainism के बारे में हमने क्या देखा, हमने तीर्थंकर की बात करी, हमने महावीर की बात करी, उनके उनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की बात करी, जैसे उनका जन्म कहाँ हुआ, उनके फादर कौन थे, elder brother and all these kind of things. So in the next chapter, in the next video we are going to meet with Buddhism. हम बुद्धिज्म की बात करेंगे, गौतम बुद्ध की बात करेंगे, उनकी शिक्षाओं की बात करेंगे और हम देखेंगे कि कैसे बुद्धिज्म दो भागों में और डिवाइड हो जाता है, वेरियस संगीतिज, उनकी वेरियस कमिटीज, वेरियस काउंसिल्स के बारे में बात करेंगे। सो प्लीज बने रहिए with me Abhinav Singh Rathore in the National Social Studies Olympiad. And please do check out our website magnetbrains.com, जहां पे आपको सारी प्लेलिस्ट विद प्रॉपर ऑर्डर में मिल जाएगी। And please do mind, we do not charge any kind of thing, any kind of money from you. This is all quality and free education for you. Thank you for watching.